कहो दोस्तों, क्या हो रहा है? आज हम shivarajkumar और अनुपम खेर अभिनीत आगामी Kannada फिल्म Ghost के ट्रेलर के बारे में बात करने जा रहे हैं। ट्रेलर भरपूर action का वादा करता है और ऐसा लग रहा है कि यह वाकई एक रोमांचक फिल्म होगी। कहानी फिल्म विक्रम shivarajkumar की कहानी है, जो एक रहस्यमय व्यक्ति है जो न्याय की तलाश में है। विक्रम अपने करीबी दोस्त की हत्या का गवाह है और वह उसकी मौत का बदला लेने की कसम खाता है। वह हत्यारे को ढूँढने के लिए यात्रा पर निकलता है और रास्ते में उसे एक गहरी साजिश का पता चलता है। विक्रम की यात्रा उसे भारत और संयुक्त अरब अमीरात सहित दुनिया के विभिन्न हिस्सों में ले जाती है। रास्ते में उसे कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन वह अपने दोस्त की मौत का बदला लेने और दुनिया को न्याय दिलाने के लिए दृढ़ संकल्पित है। ढालना फिल्म में shivarajkumar मुख्य भूमिका में हैं। shivarajkumar Kannada cinema के सबसे लोकप्रिय और सफल अभिनेताओं में से एक हैं। उन्होंने जोगी, मुफ्ती और वज्रकाया जैसी कई सफल फिल्मों में अभिनय किया है। फिल्म में अनुपम खेर सहायक भूमिका में हैं। अनुपम खेर भारतीय सिनेमा के सबसे सम्मानित अभिनेताओं में से एक हैं। उन्होंने हिंदी और कन्नड़ दोनों भाषाओं में कई सफल फिल्मों में अभिनय किया है। उनकी कुछ सबसे उल्लेखनीय फिल्मों में कर्मा, लम्हे और स्पेशल ट्वेंटी शामिल हैं। फिल्म के अन्य उल्लेखनीय अभिनेताओं में जयराम, प्रशांत नारायणन और अर्चना जॉयस शामिल हैं। कार्रवाई Ghost का ट्रेलर भरपूर action का वादा करता है। इसमें हाई ऑक्टेन action सीक्वेंस के कई दृश्य हैं, जिनमें गोलीबारी, कार का पीछा करना और विस्फोट शामिल हैं। action कोरियोग्राफी वास्तव में अच्छी लगती है और यह स्पष्ट है कि फिल्म को दृश्य रूप से आकर्षक बनाने में बहुत मेहनत की गई है। विषय वस्तु यह फिल्म बदला, न्याय और भ्रष्टाचार सहित कई विषयों पर आधारित है। अपने दोस्त की मौत का बदला लेने की विक्रम की यात्रा उसे एक गहरी साजिश का पर्दाफाश करने की ओर भी ले जाती है। यह फिल्म समाज की स्थिति पर एक सामाजिक टिप्पणी होने की संभावना है और यह निश्चित रूप से दर्शकों को पसंद आएगी। कुल मिलाकर कुल मिलाकर Ghost का ट्रेलर बहुत आशाजनक लग रहा है। फिल्म में दमदार कलाकार, बेहतरीन action सीक्वेंस और दिलचस्प विषय हैं। मैं निश्चित रूप से इस फिल्म के रिलीज होने पर इसे देखने के लिए उत्सुक हूँ। आइए अब ट्रेलर के कुछ प्रमुख दृश्यों पर नजर डालें। कत्ल ट्रेलर की शुरुआत विक्रम के दोस्त की हत्या के दृश्य से होती है। विक्रम हत्या का गवाह बनता है और वह टूट जाता है। वह अपने दोस्त की मौत का बदला लेने की कसम खाता है और वह हत्यारे को खोजने के लिए यात्रा पर निकल पड़ता है। जांच पड़ताल। विक्रम ने पुलिस से बात करके अपनी जांच शुरू की। हालाँकि उसे जल्द ही एहसास हुआ कि पुलिस को उसकी मदद करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। वह मामले को अपने हाथों में लेने का फैसला करता है और अपनी जांच शुरू करता है।
साजिश जैसे ही विक्रम अपने दोस्त की हत्या की जांच करता है, उसे एक गहरी साजिश का पता चलता है। उसे पता चलता है कि उसके दोस्त को मार दिया गया क्योंकि वह शक्तिशाली लोगों के लिए खतरा था। विक्रम ने साजिश का पर्दाफाश करने का फैसला किया और वह अपराधियों को न्याय के कटघरे में खड़ा करने के लिए निकल पड़ा। एक्शन सीक्वेंस Ghost के ट्रेलर में कई हाई ऑक्टेन एक्शन सीक्वेंस हैं। गोलीबारी, कार का पीछा और विस्फोट हो रहे हैं। एक्शन कोरियोग्राफी वास्तव में अच्छी लगती है और यह स्पष्ट है कि फिल्म को दृश्य रूप से आकर्षक बनाने में बहुत मेहनत की गई है। द क्लाइमेक्स ट्रेलर विक्रम के अपराधियों से भिड़ने के दृश्य के साथ समाप्त होता है। वह उन्हें न्याय के कटघरे में लाने की कसम खाता है और वह अपने दोस्त की मौत का बदला लेने के लिए दृढ़ संकल्पित है। निष्कर्ष कुल मिलाकर Ghost का ट्रेलर बहुत आशाजनक लग रहा है। फिल्म में दमदार कलाकार, बेहतरीन एक्शन सीक्वेंस और दिलचस्प विषय हैं। मैं निश्चित रूप से इस फिल्म के रिलीज होने पर इसे देखने के लिए उत्सुक हूँ। अतिरिक्त जानकारी। फिल्म श्रीनी द्वारा निर्देशित और sandeshn द्वारा निर्मित है। ये फिल्म दशहरा के अवसर पर 6 अक्टूबर 2023 को रिलीज होगी। मेरे विचार मैं फिल्म Ghost को लेकर बहुत उत्साहित हूँ। ट्रेलर अद्भुत लग रहा है और मैं पूरी फिल्म देखने के लिए इंतज़ार नहीं कर सकता। मुझे विशेष रूप से shivarajkumar का प्रदर्शन देखने में दिलचस्पी है।